करने कर लिए अंडरलाइन कर लिए अप्ट शेंज करना इस पे आप कोलर चेंज कर लिए जो कुछ भी करना आप अकारोस कर लिए आम सारा कुछ अब इस अब उसके बाद में बाह इता है कि इसका डिटल सबसे पहले आप रखी ठीके सेलरी क्या है उसके बाद में लिखता हूं working day working day में थारा सही कम बढ़ता है तो आप यहां से पढ़ता है तो ज्याद हो गया, उसके बाद में लिखता हूं अमाउंट मतलब कि वर्किंग डे अमाउंट होगा अब इसको बढ़ाना आए तो आप यहां से बढ़ा लिजिए बाहर ही बाहर क्लिक किजिए और इसको पुरा कर लिजिए ठीक इतना हो गया उसके बाद में अमाउंट के ब Overtime को भी बढ़ाना तहब यहां से बाहर क्लिक कीजिए एक बार, फिर क्लिक करके बढ़ा लिए, Overtime क्योंकि इस कम्पनी में लगाया जाता है, Overtime दे उसके बाद में बात आता है, Overtime के बाद में Overtime amount, overtime amount, overtime amount के में आता है, total amount, total amount के बाद में आता है, बारी ESI का, तो ESI कितना percent करता है, ESI, इसको कम ही रख लेते हैं, इतना बहुत है, बारी आता है, तो ESI कितना percent करता है, तो यहां पर लेते हैं, one percent, जितना भी है, आप one percent करते हैं, जितना भी करते हैं, आप देखिया कम्पनी में कितना रूल है, उसके बाद में आता है, fund, fund यहां पर 9% रख लेता हूं मैं उसके बाद आता है gross total कि आप कितना payment देने वाले है cash हाथ में तो यह seat त्यार हो गया तो यहां पर मैं रख लेता हूं और चाहे तो आप यहां से serial number के हिसाब से type कर सकते हैं तो इस ता से clicky और fill serial पर click किया तो serial यहां पर मैं नाम अपना ही salary बना लेता हूं तो यहां लिखता हूं चंदन चंदन तो नाम को थोड़ा से और बड़ा कर लेता हूं ताकि आसानी से type हो जाए करेगा तो नाम को ज्यादा ही बड़ा रखिएगा कि अधिए चंदन कुमार ठीक है सेलरी मेरा माल लिजे कि मेरा 15000 रुपे रही है या फिर बीस जार पच्चीज जार जितना भी एक्स वाई-जड माल लिजे पंदर हजार पे मेरे सेलरी है तो सेलरी के हिसाब से इतना जगा बहुत है इसको आप सेंटर में कर लिजी ताकि स कर लिजी है सेंटर में सेंटर में करके मैं टोटल में 20 काम किया है यह क्या कि मैं निकालने पड़ेगा ओवर सब कुछ फार्मूले से निकलेगा बस यहां पर सेलरी और दे और मतलब तिन ही चीज़ होगा ना अपना कि मेरा सेलरी कितना है मैं कितना दिन काम क्या हूं कितना घंटा ओवर टाइम लगाया हूं बाकि टोटल सारा कुछ जिसमें यदि इसमें आपको कॉलम एक और करना है त चैसे कि इसमें गुर्ष टोटल हो गया उसके बाद में आप किसी को एडवांस दिये हैं तो एडवांस को कॉलम करके आप माइनस कर सकते हैं तो लेकिन इतना फर्मूला लगा लगा लीजा तो इसको भी समझ जाएगा एडवांस वाला तो चलिए पहले हम इस पर काम करते ह अब बारी आता है कि मेरा जो working day amount हो कितना बनेगा यहां मैं click करता हूँ यहां पर जाता हूँ और formula लगाता हूँ सबसे पहले करता हूँ ब्राबर और उसके बाद मैं करता हूँ bracket तो देखिए कैसे काम करता है यह formula तो यहां पर जो 20 दिन है और 15 दिन है तो इसका जो monthly day है automatic select हो जाएगा c6 automatic select हो गया ठीक है उसके बाद में गुना का sign डालूँगा इस पर mark 9 को पर है गुना keyword का देखिए उसके बाद में करना है हमें d6 को d6 एक सब्सक्राइब करूंगा मैं यहां से कि आपस में दोनों को गुना कर दिया तीस से अधि आपको 30 का महिना है तो 30 लिखिए यहां पर 31 लिखिए यादि आपको 28 का महिना तो यहां पर 28 लिखिए तो यहां पर अभी हमारा तीस का महिना तो 30 लिखिए अब 30 लेता हूं ब्रेकेट कुलोज करता हूं और एंटर करता हूं तो टोटल मेरा 20 दिन का माउंट बना दस हजार रुपय है, दस हजार रुपय है मेरा टोटल अमांट बन रहा है, वैसे भी आप मैस लगा है, मैं easy step पीछले डाला हूं ताकि आप लोग को साथ साथ में पता लगए क्या एंसर सही आ ठीक है, उसके बाद में over time day, over time घंटा, तो 48 घंटा, तो यहां पर simple भी बात है क आठ से हम divide कर देंगे क्योंकि जो हमारा जो company में जो working day होता है, आठ घंटे का होता है, आधि आपको 10 घंटा है तो आप यहां 10 घंट लगाईएगा, तो मैं करता हूं है बराबर, फिर bracket, उसके बाद में लेता हूं F6, क्योंकि F वाला column है, और row 6 है, तो F6 select हो गया, उसके इसके बाद में divide करता हूं, यहांदि आपके company में, आपके करमचारियों का 8 घंटे के हिसाफ से salary लगाया गया है, तो यहां पर 8 टाइप किजिए, यहांदि 10 घंटे के हिसाफ से salary लगाया है, तो 10 घंटे टाइप किजिए, यहांदि 12 घंटे के हिसाफ से salary लगाया गया है, 15,000 रुपय है तो यहां पर 12 घंटे टाइप के जिए लेकिन हमारे साफ से 8 घंटे के साफ लगाए गया है तो 8 को उसके बाद में bracket close और फिर मैं करता हूं एंटर तो यहां पर मेरा 6 दिन बन गया ओवर टाइम तो फ्रेंड्स मैं बताना चाहता हूं कि सिर्फ एक आदमी के लिए आपको इतना फर्मुल लगाना है बाकि जितना की आप नीचे एड करते जाएगा सब का आटूमैटिक निकलता रहेगा फर्मुल लगाने के कोई सब्सक्राइब करेंगे तो हम इसको लेंगे तो इसको क्या करेंगे गुना जी टू डिवाइड़ थर्टी ब्रेकेट क्लोज और घ्याफर 5 यहां पर 0 आ रेका रहा है तो 0 आने की तो मैं लिखा हूं जो के मुझे 6 लिखना चाहिए थए था तो मैं हा पर जी 6 कर लेता हूं थीक है क्या तो आ गेा 3,000 रुपे देखिए, तीन हजार रुपे आ गया, अब हमेरा टोटल बना दस, अब तीन तेरह जात, टोटल अमाउंट को क्या करना है, बस यहाँ पर क्लिक कीजिए, टोटल अमाउंट पर, यहाँ पर क्लिक कीजिए, ब्रावर, ब्रैकेट, अब E6, क्योंकि जो सेल नमर है, E6 है, प्लस H6, क्योंकि तीन हजार जो है, H6 में है, H6, ब्रैकेट, क्लोज, एंड एंटर, क्योंकि मैं प्लस का निसान बीच में लगाया हूं, तो आपस में दुनों प्लस होके, अट्मेटिक आ जाएगा, तो तेरह जार, अब आताता है, ESI 1% का, तो ESI का फर्मूला कैसे लगेगा, क्लिक कीजिए, ब्रावर, ब्रैकेट, E2, टोटल अमाउंट कितना बना अपना, E2, E6 हमें इसलिए लेना है, क्योंकि हमारा ओवर टाइम को कभी भी, ESI फंट से नहीं मुकाबला किया जाता, कभी नहीं जुड़ा जाता, हमें इसा ग्रोस टोटल या बेसिक पे जो होता है उसी से ESI निकाला जाता है, तो बेसिक पे जो बन रहा है हमारा अमाउंट बन रहा है, E6 में, तो E6 यहाँ पर, ठीक है, उसके बाद में क्या करना है, E6 के बाद में आपको बस गुना का साइन डालना है, और जितना परसेंट आपका ESI लगता है, जिसे 1%, 10%, 2%, तो यहाँ यहाँ पर, मैं 1% टाइप लिखे है, कीवोड से, आप सिफ्ट एफ 5 प्रेस करके परसेंट लगा लिजिए, 1% यहाँ पर टाइप किजिए, अब ब्रैकेट क्लोज और एंटर, तो देखिए, 10,000 के हिसाब से 1% सोर पया, बिल्कुल सही-सही आगया ESI, अब बात आता है, फ E6, गुना, 9%, 9% यहाँ पर ESI कट रहा है, फंड कट रहा है, तो फिर यहाँ पर करेंगे 9% टाइप, और ब्रैकेट क्लोज, फिर एंटर, देखिए, अब 100 पे है, और 900 पे है, फंड, 100 पे है, फंड, 100 पे, फंड, 100 पे, ESI, ठीक है, जो कि मेडिकल के लिए कटा जाता है, औ थीक है, तो यह 900 पे, तो टोटल, 100 और 900, आब हमें क्या करना है, कि अब जितना पेमेंट देना है, हमें, अपने worker को, या फिर employer को, तो उनको, इस से, इन दोनों को, माईनस कर देना होगा, तो क्या करना है, क्लिक करना है, ब्रावर, ब्रैकेट, ठीक है, i6 i6 minus j6 minus k6 ब्रेकेट क्लोज और एंटर तो 12 हजार रुपय है मतलब 13 में से 100 minus और 900 minus कि फार्मूला यहाँ पर minus minus के लगा गया तो टोटल इतना निकल गया यह अधी फ्रेंड्स आपको अधी आप किसी को advance दिये हैं advance अब दिये है तो आपको क्या करना होगा कि advance का कॉलम बना लेना होगा यह पर और उसको एज से का आप से मैने सका है तो वी समें उससे भी मैने संकरना होगा तो यहाँ से अधिमालाइग्ष चली इमें बनाएं लेता हो यहार करता हो। पर एडवांस advance जोगि advance दिये जाते हैं लोग लेते हैं तो advance यहाँ पर करता हूँ 5000 ठीक है और यहाँ पर करता हूँ साथ में इसको फर्मूले में minus l6 enter तो यहाँ पर देखिए 7000 रुपे हमें payment आ गया अधि यहाँ पर 0 होता तो automatic 12000 तो यहाँ पर 5000 रुपे दिये advance तो 7000 रुपे अब आपको फर्मूले पर कुछ भी कहीं भी कुछ बना जैसे seat बना है इस पर आपको कुछ भी लगाने जरूत नहीं है बस ऐसे लिखे राम कुमार ठीक है सेलरी उसका 20,000 ठीक है ओवर टाइम अमांट 25 या फिर 26 किजिए ठीक है उसके बाद में अब कुछ करने की जरूत नहीं है बस आप इस लाइन को किलिक कीजिए ऐसा खीचिए देखिए आटोमेटिक आ गया यहां पर खीचिए आटोमेटिक आगया इसो किलिक करके जरूत नहीं आपका निकलता जाएगा देखिए यहां से ऐसे ब्लैक करके जब आप यहां पर क्लिक करें जब ब्लैक करसर बने तो खीचिएगा तो अपने आप सारा कुछ कॉपी हो जाएगा अब देखिए आप एक में सेम कुमार ठीक है उसका सेलरी है बारह हजार रुपए ठीक है ओवर टाइम डे है इसका थारा दिन तो बस बाहर एक बार किलिक किजिए देखिए सब कुछ आटोमेटिक यहां तक एंसर आ गया और यहां पर ओवर टाइम अमांट घंटा दी में डा जता हूं 35 घंटा एंट को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक और सियर और सब्सक्राइब करके जाएगा और आगला वीडियो देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर किजिए आगे में आपको इसमें अटुमैटली सर्टिफिकर टाइब का जैसे कि एक वरकर है तो अगले वीडियो में अगले वीडियो में अगले टोपे के साथ तब तक के लिए बाए-बाए- और आग抗ियो में आगे इसमें वीडियो में अगले वीडिया वीडियोग हमारे वीडियो रागे वीडियो में अगले अगले लिए生